आदर अभार अभिननन नमस्कार मैं कुंदन कुमार सिंग महामान एजगेशन हब के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूँ तो दोस्तों इस वीडियो के माधिम से मैं आप सभी के समक्ष बिहार बिधान सभा वेरियस पोस्ट रेकृट्मेंट 2018 ऑनलाइन फॉर्म का कम्प्लीट डिस्क्रिप्शन लेकर आपके समक्ष प्रस्तुत हुआ हूँ और इसको इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा क्योंकि ये बिहार बिधान सभा काफी दिनों के बाद ये सची वाल पूटल 400 और SCST के लिए सिर्फ 100 रुपए लग रहे हैं अल काटेगरी फिमिल अगर कोई फिमिल अप्लाइ करती है इनके लिए तो उनके लिए सिर्फ 100 रुपए लगेंगे आप डेविट कार्ट, क्रेडिट कार्ट, नेट बैंकिंग के थुरू आप पेमेंट कर सकते हैं और इसकी जो टोटल पोस्ट है, ओ है 101, 101, टोटल पोस्ट आर देर, तो कौन-कौन सी पोस्ट के लिए ये अप्लिकेशन है, इनफाक्ट ये वेकेंसी हैं और कितनी-कितनी हैं मैं सब कुछ आपके समख्ष बिलकुल आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, और इस वीडियो को टोटल 17 पोस्ट है, जनरल के लिए 9, BC के लिए, बैक्टर क्लास के लिए 2, EBC के लिए 3, SC, SC, SC के लिए 3, and ST के लिए 1 भी नहीं, टोटल 17 है, एज है जो 18 से 37 साल, एलिजिबिलिटी क्या होने चाहिए इनके लिए कौन दे सकता है, एक्साम जिनियो के लिए अप्लाइ कौन बिलकुल आप अप्लाई कर सकते है, जनियो कलर के लिए इसके बाद होता है दुस्तरा असिस्टेंट, असिस्टेंट के लिए total 29 पोस्ट है, जनरल काटेगरी के लिए, BC के लिए 2, EBC के लिए 13, SC के लिए 9, and ST के लिए 1, total 54, सबसे ज्यादा पोस्ट इसी के लिए है, in fact, अ एज लिमिट है हो है, 21 से सांथी साल, 37 years maximum, so bachelor degree from recognized university होने चाहिए, इसके लावा, अब है, assistant, research, or reference, all right, तो इनके लिए, general के लिए 4, BC के लिए 1, EBC के लिए 2, SC के लिए 1, ST के लिए 0, total post are 8, and 21 to 37 years is the age limit and bachelor degree in library science with the post graduate in any subject from recognized university, bachelor degree होने चाहिए, library science में मतलब की, बी लिप बोलते है, bachelor of library science होने है, and post graduate with post graduate in any subject from recognized university, पहले तो आप bachelor degree in library science में होने चाहिए, और किसी भी university से आप post graduate भी होने चाहिए, इसके मतलब इसके आगे चलते है, library assistant, general के लिए 5, BC के लिए 1, EBC के लिए 2, SC के लिए 2, और total है, 10 post 21 से 37 सा इन दोनों post को मिला के ये है system, alright, फिर अप चलते है हम, उर्दू assistant के लिए, तो उर्दू assistant के लिए, सिरफ EBC और SC के लिए है, 2 post, एक एक दोनों में, bachelor degree with Urdu as a subject, more details, read notification, I will provide you notification as well, and translator, Hindi or English, general के लिए 1, EBC के लिए 1, total है, 2 post, और bachelor degree with Hindi, with English as a subject, ये जरूरी है, and now, assistant care ticker, इसके लिए, general के लिए 3, BC के लिए 1, EBC के लिए 1, and SC के लिए 1, total है, 6 post, age limit है, 21 से 37 साल, and bachelor degree in, in any recognized university of India, तो इतके लिए, ये सारे के सारे post है, now हम आपके सबसे, महतपूर्ण कारे पे चलते हैं, वो है, notification पे, जी हां, तो notification है, आपके सामने है, बिहार बिधान सभा, सच सची वाले आवशक सूचना, बिहार बिधान सभा सची वाले अंतरगत कनिये लिपिक, मतलब junior कलर्क के रिक्त पदों की भरती के लिए, आयोजित होने वाली प्रतियोगता प्रिक्षा, बिग्यापन संक्या, 2, 2018 का प्रकाशन बिहार बिधान सची वाले द्वारक किया गया और भरने की अंतिम्तिती जो होगी 31 ओक्टोबर 2018, प्रिक्षा सुल्क भुगतान की अंतिम्तिती होगी 31 ओक्टोबर 2018, ऑनलाइन आवेदन भरने की थी भी, 31 ओक्टोबर से पहले पहले आप जरूर ही भर लेजेगा 400 रुपेज का फी है, अल्राइट, नाओ, उपरियोगत बिग्यापन के संब्ध में बिस्त्रित सूचना, विवरनी ओं ओनलाइन आवेदन भरने हेतु, निर्देश बिहार विधान सभा के वेबसाइट www.bihar.bih.nic पर प्रदर्शित किया जा सकता है, अब यार्थिया आवेदन ओनलाइन भरने के पुर्व वेबसाइट पर प्र सकाले सहायक, उर्दू सहायक, शोध संदर्व सहायक और उर्दू अनुवादक, अनुवादक अंगरेजी हिंदी येवं सहायक ओधायक किरिक्त परदों पर भरती के लिए आयो जित होने वाले प्रत्योगिता प्रक्षाबियापन एक 2018 का प्रकाशन बिहार विधान सभा अंतिम है 31 October और तब तक आपको complete form को भर की तयार रहना होगा ताकि आपका बिल्कुल भी उस तरह से इसका resignation या candidature cancel होने का कोई संभावना न रहे तो आपसे हमें यही गुजारिश है कि इस वीडियो को माक्सम लोग तक शेर करने का प्रयास किजिए ताकि माक्सम लोग इस पोस्ट का और इस नौकरी का फायदा उठा सके अगर अच्छी तयारी की हुए तो आप भरिये जरूए 400 रुपय लग रहे हैं ज्यादा नहीं लग रहे हैं और मक्सम पोस्ट के लिए भी भर सकते हैं अगर आप उसके लिए eligible हैं तो eligibility हमने पहले ही बता दिया है अगर इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजए क्योंकि आपके information समद्धेत हैं बहुत सारी ऐसे जानकारियां लेकर आते रहेंगे जिससे आप बार बार लावानुत होते रहेंगे ये खर बष्चिछ को बढद बार एब बार बडिश्च वार बार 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 टी वार बट्र कॉट्टा इए जिए डिए जिए लेकर चैनल को बबस्क्राइब नहीं कि एक्ट आप लावान।